Arsenal versus Manchester United, एक टाइम पे इस मैच की हाइप इतनी ज़्यादा हुआ करती थी कि ये टाइटल डिसाइडर हुआ करता था। इन दोनों टीमों के बीच में जो भी इस गेम को जीतता था उसके खाते में ईपीएल की ट्रॉफी जाएगी, ऐसा तब माना जाता था। लेकिन साल दर साल, साल दर साल आर्सेनल का जो एक तरीके से एरा था वो फॉल डाउन होता चला गया, उनकी जो डोमिनेंस थी वो ख़त्म होती चली गई। एंड सर एलेक्स के बाद यूनाइटेड के साथ भी सेम केस हुआ है। आज बहुत टाइम के बाद ऐसा हो रहा है कि यूनाइटेड वर्सेस आर्सेनल का मैच होने जा रहा है और ना सिर्फ इन दोनों फैन बेस के बीच में हाइप है बल्कि जो न्यूट्रल्स हैं उनके बीच में भी हाइप है कि आखिरकार इस मैच को जीतेगा कौन। और ये मैच की हाइप बनने की वजह है इन दोनों के दो मैनेजर्स। आर्टेटा ने चार साल इस आर्सेनल साइड के ऊपर काम किया एंड आर्सेनल बोर्ड की तारीफ करनी पड़ेगी कि आर्सेनल के इस सेटअप को उन्होंने टाइम दिया, आर्टेटा को टाइम दिया, आर्टेटा के चुने गए प्लेयर्स को टाइम दिया एंड डेफिनेटली जो डिसीजंस आर्टेटा के थे जो थोड़े से कोल्ड हार्टेड थे, जैसे कि ओबामियांग को सेल कर देना, उसको ट्रेनिंग से हटा देना, मेसुत ओजिल को आगे जाने देना, मतलब we don't need you any more. और सेम चीज़ अगर मैं कहूँ तो यूनाइटेड के बारे में भी आप कह सकते हो कि erik ten hag ने जिस तरीके से छः महीने के अंदर आके एक अंडर अचीव्ड या फिर मैं ये कहूँ एक high potential but under performing squad के साथ जो पिच पे करके दिखाया है वो काबिल तारीफ़ है। एंड आज जब आर्सेनल और मैनचेस्टर यूनाइटेड एक दूसरे से टकराएंगी तो first place team versus third place team का मैच होने वाला है। एंड अगर जो भी इस गेम को जीतेगा वो डेफिनेटली अपने सीजन में आगे बढ़ते में एक अपर हैंड लेकर जाएगा, क्योंकि इस मैच की जो इंपॉर्टेंस है वो हमारे लिए है सो है। बट मैन सिटी और जो टॉप फोर में बैठी टीम है या फिर टॉप फोर के बाहर टॉप फोर को चेस करने वाली टीम है उनके लिए भी बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि यूनाइटेड के पास नहीं है casemiro, एंड बिना casemiro के हमने लास्ट टाइम जब उनको हराया था आर्सेनल को तब हम काउंटर पे खेले थे, हमने मैकटोमिने को यूज़ किया था। और आज के केस में अगर आप देखो तो उस दिन भी हमारे पास मार्शल नहीं था, आज भी हमारे पास मार्शल नहीं होगा क्योंकि Martial is not travelling with the squad. उस मैच में हमारी फ्रंट लाइन में जेडन सैंचो ने स्टार्ट किया था, लेकिन आज के इस मैच डे स्क्वाड में हमारे पास जेडन सैंचो नहीं है। अब अगर मैं वहाँ आर्सेनल की बात करूँ तो आर्सेनल के पास अपना पूरा फर्स्ट टीम स्क्वाड है और जो वो एक्चुअल खिलाना चाहते हैं वो सारे प्लेयर्स उनके पास अवेलेबल हैं, except for one player that is Gabriel Jesus. अब जीसस पिछले मैच में खेले थे लेकिन उन, उन्होंने गोल गोल स्कोर नहीं किया था, Saka was the goal scorer. United एक ऐसी टीम है जो अभी तक अपना टॉप फोर का जो एक स्टेटस होता है वो सिक्योर नहीं कर पाई है और बीच सीजन में आते आते कोई भी सिक्योर कर भी नहीं पाता है। लेकिन अगर हम ये वाला मैच जीतते हैं, कल न्यूकासल ने पॉइंट्स ड्रॉप किए हैं उनके और अभी हमारे पॉइंट्स बिल्कुल बराबर हैं, और अगर हम आज का गेम जीत जाते हैं तो हम तीन पॉइंट्स ऊपर चले जाएंगे न्यूकासल के। एंड हम जब तक मैन सिटी अगर वहां पर वुल्व्स के अगेंस्ट गेम अपना नहीं जीतती है, लेट्स से कि मैन सिटी अपना गेम ड्रॉ कर जाती है, जिसके चांसेस बहुत कम है, अल्टीमेटली वो जीत जाएंगे, स्पेशली आफ्टर द पेप्स जो इंटरव्यू दिया है उसने, उसके बाद तो Man City will go all guns blazing अब यहाँ से लेके पूरे सीजन में। एंड अब पता नहीं बाकी टीम्स का क्या होने वाला है मैन सिटी के आगे, लेकिन अगर मैन सिटी गलती से पॉइंट्स ड्रॉप करती है वुल्व्स के अगेंस्ट, लेट्स से वो ड्रॉ कर जाते हैं, तो हम में और मैन सिटी में वापस से एक पॉइंट्स का डिफरेंस हो जाएगा, जो कि हमने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार ली थी अगेंस्ट क्रिस्टल पैलेस। अब थोड़ी अगर मैं बात करूं यहाँ पे टीम सिलेक्शन की, तो देखो यार David De Gea has to be there in the goal, क्योंकि डेविड डिया के अलावा हमारे पास कोई और गोलकीपर है नहीं। राइट बैक पर Diogo Dalot is not travelling, तो Aaron Wan Bissaka becomes the obvious choice. अब बहुत सारे लोगों का ये डिसीजन था कि भाई lisandro martinez को सीडीएम पे ट्राई कर सकते हैं, बिकॉज अल्टीमेटली लीचा को यूज़ किया गया है आईएक्स के उस सेटअप में उस पोजीशन पे। देखो मेरा मानना ये है कि आप दो पोजीशन पे आउट ऑफ पोजीशन वाले प्लेयर्स को नहीं खिला सकते, मतलब मेक शिफ्ट प्लेयर को दो पोजीशन पे नहीं खिला सकते। एक आपका सेंटर बैक का एरिया जहां पर आई डोंट थिंक के लिंडलॉफ को वो ट्राई करेंगे इतने बड़े मैच में। If Luke Shaw is performing well तो लूक शॉ ही खेलेंगे, मैगवायर को तो चांसेस नहीं मिल रहे हैं तो मैगवायर तो स्टार्ट नहीं करने वाले। And Malacia playing as a left back, जो कि ऑलरेडी प्रेशर पुट कर देगा क्योंकि उस विंग पे आपका साका खेलेगा एंड साका बेहतरीन रन ऑफ फॉर्म में। हाँ ठीक है, मलासिया ने इसी सीजन में सलाह और मारेस को रोक के रखा है, लेकिन अल्टीमेटली बात ये आती है कि उस मैच में आपके पास casemiro था जो कि आपके डिफेंस, डिफेंसिव ड्यूटीज़ का जो दारोमदार था वो शेयर किए हुए था बाकी सारे डिफेंडर्स के साथ। यहाँ पर हमारे पास casemiro की अवेलेबिलिटी नहीं है। बात यहाँ आती है अगर हम lisandro martinez को सीडीएम पोजीशन पे यूज़ कर रहे हैं तो हम फिर एक तो अपने सेंटर बैक एरिया में समझौता करेंगे और दूसरे हम जो सेंटर मिड एरिया है हमारा उसमें भी समझौता करेंगे। अब यहाँ पर यूनाइटेड को अगर arsenal से जीतना है या फिर arsenal को रोक के रखना है तो उनको मिडफील्ड की बैटल जीतनी पड़ेगी। अब मिडफील्ड में arsenal के पास है odegaard, ज़ाका और आपके थॉमस पार्टे। यूनाइटेड ने पिछली बारी जब arsenal को हराया था तो उसमें हमने क्या किया था, हमने पासिंग लेन्स उसकी कट की थी और हमने एक टीम की तरह डिफेंड किया था, जहां पर आपके Jadon Sancho was tracking back, Marcus Rashford was always lurking on the shoulder of the defenders, क्योंकि वो अगर जितना आगे अपफ्रंट रहेगा उतना ज़्यादा ब्रूनो को एडवांटेज मिलेगा। हमें एज ए यूनिट डिफेंड करना है और उसके लिए हमें एक एक्स्ट्रा प्लेयर चाहिए होगा मिडफील्ड के अंदर। क्यों? To cancel out Odegaard's and Saka's combination play. तो उसके लिए जो फ्रेड ने काम अगेंस्ट केडीबी किया था वो उसे ओडेगार्ड के अगेंस्ट करना पड़ेगा। ऑल्सो Why I would say कि both McTominay and Fred should start is because McTominay का जो एक फिजिकल प्रेजेंस है पिच के ऊपर वो बहुत हमें एक तरीके से आप कह सकते हो एडवांटेज दे सकता है in the absence of Casemiro. और देखो पिछली बार जब हमने Arsenal को हराया था अपने होम पर तो Arsenal के अगेंस्ट हमने मैकटोमिने को ही यूज़ किया था। मैकटोमिने, एरिक्सन एंड ब्रूनो को हमने यूज़ किया था मिडफील्ड में, एंड आगे अप टॉप आपके एंटनी खेल रहे थे, Rashford खेल रहे थे एंड सैंचो खेल रहे थे। अब क्योंकि आपके पास आज के गेम में नहीं है मार्शियल, तो वॉट weghorst प्रॉब्ली शायद स्टार्ट करें, एंड वॉट weghorst के स्टार्ट करने का जो डिसीजन होगा वो इसलिए होगा क्योंकि आपको डिफेंसिव वर्क रेट वाला एक एक्स्ट्रा प्लेयर चाहिए। अब क्योंकि आप ऑलरेडी एक शॉर्ट हो प्लेयर आगे, मतलब अगर आप कहो फॉरवर्ड लाइन में, तो उसमें एडवांटेज कौन ले सकता है? उसमें एडवांटेज ले सकता है ब्रूनो <clears throat> एंड Rashford ऑब्वियसली। अब अगर यहाँ पर यूनाइटेड तीन अपफ्रंट प्लेयर के साथ जाएगी तो फिर आज के गेम में एंटनी नीड्स टू स्टार्ट, क्योंकि भाई एंटनी ने पिछले जो बार जब हमने Arsenal को फेस किया था he was the goal scorer, उसका डेब्यू मैच था and he scored that goal. तो यूनाइटेड के पास देखो ऐसा नहीं है कि चांस नहीं है, बट अगर मैं फेवरेट की बात करूं तो भाई यहां पर Arsenal are the favourites because they are playing at home, and पिछले 18 में से 17 गेम्स में Arsenal ने हो म-, अप-, मतलब अपने मैचेस में स्कोर कर रखा है। The only time they fail to score was against Newcastle, जब नील नील ड्रॉ खेला था उन्होंने अपने इस, अ, होम पर, और 2023 के अंदर Arsenal ने एक भी गोल कंसीड नहीं किया है। तो we have to make sure that we are going there with a proper plan. और जैसे कि ten hag ने बोला था कि Arsenal sitting at top of the table, it depends on us how we are going to play there, with what game plan we are going to go there. And क्योंकि क्रिस्टल पैलेस वाला मैच हारने के मतलब प्रॉब्ली वो लॉस ही था मेरे हिसाब से, तो वो उस गेम में पॉइंट्स ड्रॉप करने के बाद, ड्रॉ खेलने के बाद ten hag ने ये बोला था कि I have to prepare well for the Arsenal game. And देखो ten hag is someone जो कि अपनी गलतियों से सीखता है, और, और यहाँ पर आप कह सकते हो कि हमारा स्क्वाड जो है वो क्वालिटी वाइज Arsenal से कमज़ोर इसलिए भी है क्योंकि उन्होंने ट्रोसार्ड साइन किया है। अब नाउ ट्रोसार्ड हम सबको पता है इस सीज़न कितना अच्छा खेला है बाकी सारे बड़े क्लब्स के अगेंस्ट, चाहे आप मैन सिटी के अगेंस्ट बात करो, चाहे आप लिवरपूल के अगेंस्ट बात करो, उसने लिवरपूल के अगेंस्ट तो हैट्रिक स्कोर कर रखी, चाहे आप चेल्सी के अगेंस्ट बात करो, तो ब्राइटन में से एक आप प्लेयर लेकर आ रहे हो जो कि अभी आउट ऑफ फेवर हो गया, लेकिन he was one of their best player. यहाँ पर यूनाइटेड के पास अभी कोई ऐसी कोई साइनिंग नहीं हुई है जो कि हम ये कह पाएँ कि भाई नहीं, this player can turn the tide of the game in our favour जब वो बेंच से आएगा। गर्नाचो, क्योंकि आपको पता है भाई गर्नाचो के कॉन्ट्रैक्ट्स को लेकर बहुत सारे रूमर्स आ रहे हैं, गर्नाचो अगर स्टार्ट करेगा तो Rashford will be playing हो सकता है through the centre and Wout Weghorst might not be starting, जैसे कि हमने पहले गेम जो हमने Arsenal के अगेंस्ट खेला था उसमें अप्रोच देखा था। <clears throat> But having said that, I think this is This is the game where United can actually announce their arrival in the top four, क्योंकि ये गेम अगर हम जीत गए तो फिर आप ये कह सकते हो कि हमने एक डायरेक्ट राइवल जो टॉप फोर का है उससे हमने पॉइंट्स ड्रॉप करवाए। एंड डेफिनेटली देखो यार, अभी सीजन में जैसे मैंने बोला आर्सेनल ने टाइटल जीता नहीं है, Arsenal still the second favourites, Man City are the ultimate favourites, क्योंकि अगर आज का गेम आर्सेनल हार जाती है, पॉइंट्स ड्रॉप करती है, तो जो भी पाँच पॉइंट्स का गैप है मैन सिटी और आर्सेनल के बीच में, अगर वो ड्रॉ करेंगे तो वो घट के सिर्फ तीन पॉइंट का रह जाएगा, अगर वो हार जाते हैं तो वो घट के सिर्फ दो पॉइंट का रह जाएगा। तो the pressure is on Arsenal to live up to the hype. और जैसे कि मैंने और दक्ष ने डिस्कस भी किया था अपने लाइव स्ट्रीम पर कि जितना डीप जाएगा ये गेम, बियॉन्ड, जैसे आप कह सकते हो बियॉन्ड सिक्सटी जाएगा, तो फिर यूनाइटेड के पास एडवांटेज है आर्सेनल को एक्सप्लॉइट करने का। क्यों? क्योंकि आर्सेनल उस केस में नंबर्स थ्रो करने की कोशिश करेगी, हाई लाइन खेलेगी, और पिछले मैच में जो हमने किया था उनके साथ हाई लाइन पर काउंटर अटैक खेलकर, वैसे ही हम इस गेम में भी कर सकते हैं। देखो यहाँ पर बात आती है कि प्रिसाइज रहना पड़ेगा। आर्सेनल ने सामने वाली टीम्स को इतने मौके नहीं दिए हैं। आपने देखा कि स्पर्स ने किस तरीके से घुटने टेके आर्सेनल के आगे, एंड इसीलिए मैं चाहता हूं कि हम एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर लेकर जाएं आर्सेनल के अगेंस्ट। दूसरी चीज़ ये है कि आपको पासिंग लेन्स कट करने पड़ेंगे, odegaard को मैन मार्क करके रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि Odegaard is the guy who channelize everything आगे अपफ्रंट अटैक के लिए, एंड मार्टिनेली जो काम Rashford करता है हमारे यूनाइटेड के लिए, वो सेम काम आपका मार्टिनेली करता है आर्सेनल के लिए। तो we have to make sure that we are pass, you know, cutting the passing lanes, we are marking the players who can actually give those, uh, penetrating passes between the line. And Fred की प्रेजेंस इसलिए भी क्रूशियल है क्योंकि फ्रेड का अटैक के टाइम जो एक रोल होता है वो होता है स्पेसेस में ड्रॉप करना, एंड जब वो स्पेसेस में ड्रॉप करता है तो वो जो बैकलाइन होती है और जो मिडफील्ड होती है वो कॉम्पैक्ट होती है, जिससे कि हमारे वाइड फॉरवर्ड्स को काफ़ी ज़्यादा मौका मिलता है। And Rashford needs to stay up front, और उसको जो हाई लाइन होती है उसको यूटिलाइज करना पड़ेगा, स्पेशली जब बेन वाइट और जिनचेंको जैसे प्लेयर्स आगे प्रेस करने जाएंगे, और जब आपके गेब्रियल और पार्टे और सिर्फ आपके, अ, सलीबा रह जाएंगे पीछे, तो उस केस में आपके एंटनी, आपके गर्नाचो और आपके Rashford जैसे प्लेयर्स को बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा उनको एक्सप्लॉइट करने का। लेकिन इस गेम का अगर आप देखो लॉजिकल रिजल्ट क्या हो सकता है, maybe it could be a draw for both the parties, लेकिन उस केस में आर्सेनल को बहुत बड़ा धक्का लगेगा। यूनाइटेड को आप कह सकते हो धक्का ज़रूर लगेगा, लेकिन to get a point against Arsenal, uh, is always a delight. And काफ़ी टाइम के बाद इस गेम के मायने जो है ना, जैसे मैंने कहा, वो बदल गए हैं। The pride is on the line, definitely the title is, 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 uh, on the line for Arsenal and for Man City. तो दो टीम्स वहाँ एक तरीके से कह रहे हो कि आपने एक्सपेक्टेशंस लगाए बैठे हैं and definitely the hype that was not there for such a long time is back. But आप लोग बताइए आपके हिसाब से क्या रिजल्ट आप लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं, what is going to be your predicted 11 and आपके हिसाब से इस टीम को किस कॉम्बिनेशन के साथ उतरना चाहिए। डेफिनेटली रिजल्ट क्या रहेगा वो भी बताइए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। We are edging closer towards 52K, kindly help us in reaching there. And with that I take your leave. Keep the red flag flying high guys, as Manchester United will never die.